हेलो, तो आज हम लोग जो टाइप ऑफ फिल्म है उसके बारे में बताएंगे। जो फिल्म होती है वो कई टाइप्स की होती है, जैसे कि फर्स्ट वन आता है स्क्रीन फिल्म। तो स्क्रीन फिल्म क्या होती है? Most often used in radiography, मतलब Radiography में मेनली किसको यूज़ किया जाता है? जो स्क्रीन फिल्म है उसको यूज़ किया जाता है। इसके तीन करेक्टर होते हैं, एक तो होता है कॉन्ट्रास्ट, इसका कॉन्ट्रास्ट अच्छा होता है, इसकी स्पीड भी काफ़ी अच्छी होती है और ये लाइट अब्जॉर्प्शन का काम भी बहुत अच्छा करती है। Two or more contrast level, high contrast film black white और लो कॉन्ट्रास्ट फिल्म ग्रे इमेज, यानी कि जो को, इनका जो कॉन्ट्रास्ट लेवल होता है वो टू और मोर कॉन्ट्रास्ट लेवल का होता है। अगर हाई कॉन्ट्रास्ट फिल्म है तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें जो इमेज बनती है वो ब्लैक और वाइट में बनती है। और अगर हम लोग लो कॉन्ट्रास्ट फिल्म की बात करते हैं तो उसमें जो इमेज बनती है वो ग्रे इमेज बनती है। डायरेक्ट एक्सपोजर या फिर जिसको हम नॉन स्क्रीन फिल्म भी बोलते हैं। तो ये क्या होता है? Thicker emulsion than screen film used in industries, यानी कि इनका जो इमल्सन होता है वो जो स्क्रीन फिल्म है उससे काफ़ी ज़्यादा मोटा होता है, यानी थिकर होता है। और ये मेनली यूज्ड इन इंडस्ट्रीज़, जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनके अंदर मेनली ये जो नॉन स्क्रीन फिल्म है वो यूज़ की जाती है। मेमोग्राफी जो फिल्म है नेक्स्ट आती है, तो मेमोग्राफी जो फिल्म होती है उसमें फाइन ग्रेन सिंगल इमल्सन जो फिल्म है वो यूज़ की जाती है, यानी इसमें जो इमल्सन होता है वो सिंगल कोटेड जो इमल्सन है वो यूज़ किया जाता है और सिंगल ही जो इंटेंसिफाइंग स्क्रीन है वो यूज़ की जाती है। नेक्स्ट आता है इसके अंदर डुप्लीकेटिंग फिल्म क्या होती है, इसमें भी सिंगल इमल्सन फिल्म प्रेजेंट होता है और एक्सपोज टू अल्ट्रावायलेट लाइट, और ये किससे एक्सपोज की जाती है? जो अल्ट्रावायलेट लाइट है उससे एक्सपोज की जा सकती है। नेक्स्ट आती है सब्सट्रैक्शन फिल्म। सब्सट्रैक्शन फिल्म क्या होती है? ये भी सिंगल इमल्सन इमल्सन फिल्म होती है और मेनली ये एंजियोग्राफी जो प्रोसीजर करते हैं, यानी कि जो ब्लड वेसल्स के लिए जो प्रोसीजर की जाती है उसके लिए ये यूज़ की जाती है। डेंटल फिल्म क्या होती है? जो डेंटल फिल्म होती है वो टू टाइप से होती है। तो फर्स्ट वन आती है इसके अंदर इंट्रा ओरल और सेकंड आती है एक्स्ट्रा ओरल। इंट्रा ओरल जो फिल्म होती है, जो डेंटल फिल्म है उसकी जो साइज़ होती है वो वन से वन बाई फोर या वन से फाइव बाई एट इंच की होती है, ठीक है, ये इसकी साइज़ होती है। और मेनली इंट्रा ओरल से ही पता चल रहा है, यानी इसको माउथ के अंदर रख के बाद में एक्सपोज किया जाता है। तो इसी वजह से ये जो अगर माउथ के अंदर रखेंगे तो जो इमल्सन फिल्म है वो डबल कोटेड की बनाई जाएगी, यानी कि डबल इमल्सन फिल्म की बनाई जाती है, वो भी विदाउट स्क्रीन के, ठीक है, क्योंकि ता, ताकि अगर हम डबल इमल्सन यूज़ करेंगे तो जो रेडिएशन है वो मिनिमम लगेगा।
अब इसका दूसरा टाइप आता है एक्स्ट्रा ओरल। नाम से पता चल रहा है कि इसको माउथ के बाहर रख के एक्सपोज किया जाता है। इसको पैनोरेमिक फिल्म या फिर लॉन्ग जो व्यू होता है वो भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें पूरे के पूरे जितने थर्टी टू टीथ है उनका एक वन टाइम में एक्सपोज कर लिया जाता है। इसकी जो फिल्म की साइज़ होती है वो फाइव इंटू ट्वेल्व इंच होती है। इसमें सिंगल इमल्सन फिल्म यूज़ की जाती है और वो भी विद स्क्रीन के साथ में, और जो इंट्रा ओरल है उसमें स्क्रीन यूज़ नहीं की जाती है। नेक्स्ट आता है मेडिकल इमेजिंग फिल्म। ये भी मेनली सिंगल कोटेड फिल्म होती है, पर इसके कई टाइप्स होते हैं। इसमें एंटी हेलो लेयर, कई लेयर्स प्रेजेंट होती है। ठीक है, thank you, bye bye, take care.